संदेसरा घोटाले के मामले में पूछताछ के लिए कांग्रेस नेता अहमद पटेल के घर पहुँची ईडी की टीम। संदेसरा घोटाले में वरिष्ठ कांग्रेस नेता अहमद पटेल की मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। प्रवर्तन निदेशालय की टीम शनिवार को पूछताछ के लिए उनके घर पहुँची। प्रवर्तन निदेशालय का दावा है कि नितिन संदेसरा, चेतन संदेसरा और दीप्ति संदेसरा ने मिलकर कथित तौर पर 14,500 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। प्रवर्तन निदेशालय ने इस बात की भी पुष्टि की थी कि अहमद पटेल के बेटे फैजल पटेल और दामाद इरफान सिद्दीकी ने कबूल किया है कि वे स्टर्लिंग बायोलॉज लिमिटेड के निदेशक नितिन संदेसरा के छोटे भाई चेतन संदेसरा को जानते हैं। ये दावा भी किया गया था कि संदेसरा घोटाला नीरव मोदी और मेहुल चौकसी के पीएनबी घोटाले से भी बड़ा है। बता दें कि सीबीआई के साल 2017 में पाँच करोड़ रुपए के बैंक घोटाले में संदेसरा बंधुओं के खिलाफ केस दर्ज करने के बाद ईडी ने भी इन पर मुकदमा दर्ज किया था। यूपी बोर्ड के परिणाम घोषित हाई स्कूल में बागपत की रिया जैन व इंटर में बागपत के अनुराग मलिक रहे topper. Deputy CM doctor Dinesh Sharma ने शनिवार को लोक भवन में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी यूपी बोर्ड परीक्षा 2020 का परिणाम घोषित कर दिया। हाई स्कूल में बागपत की रिया जैन ने छियानवे दशमलव छह सात फ़ीसदी अंक प्राप्त कर पहला स्थान प्राप्त किया। वहीं इंटरमीडिएट में बागपत के अनुराग मलिक ने सतानवे प्रतिशत के साथ पहला स्थान प्राप्त किया है। इस बार बावन लाख से अधिक विद्यार्थियों ने बोर्ड की परीक्षा दी थी। हाई स्कूल में तिरासी दशमलव तीन एक प्रतिशत और इंटरमीडिएट में चौहत्तर दशमलव छह तीन प्रतिशत विद्यार्थी पास हुए हैं। रिया और अनुराग ने बताया कि उन्होंने बिना ट्यूशन के खुद से पढ़ाई की और स्टेट टॉपर बने। पीएम ओली के घर हुई नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की उच्च स्तरीय बैठक में खुद गायब रहे ओली। नेपाल के पीएम ओली शुक्रवार को अपने आधिकारिक निवास पर आयोजित एनसीपी की स्थायी समिति की बैठक से खुद नदारद रहे। काठमांडू मीडिया में आई खबरों के अनुसार पीएम ओली ने पैनल को संदेश भेजा था कि वे बाद में उनके साथ जुड़ेंगे, लेकिन वे नहीं आए। स्थायी समिति की बैठक पहले 7 मई को होनी थी, लेकिन 44 सदस्यीय पैनल के समर्थन में ओली ने इसे स्थगित कर दिया था। केपी शर्मा ओली ने नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी में अपनी स्थिति को मज़बूत करने के लिए नए राजनीतिक मानचित्र को मंजूरी दिलाई, जिसमें भारत के क्षेत्र को उन्होंने अपना बताया। इसके बाद भी उन पर दो पदों में से एक को छोड़ने का दबाव बनना कम नहीं हुआ है। पीएम ओली एनसीपी के दो चेयरपर्सन में से एक हैं।
आज के बुलेटिन में इतना ही, फिर लेकर आएँगे कुछ नए समाचार, तब तक के लिए नमस्कार।